फ्रेंड्स, Aadhar card का एक बहुत बड़ा अपडेट आया है कि आपको 15 मार्च 2024 से पहले पहले ना अपने Aadhar card में ना डॉक्यूमेंट्स अपडेट करवाने हैं, ठीक है। अगर आपका Aadhar card काफ़ी पुराना बना हुआ है, ठीक है, तो आपको ना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करवाने होंगे, ठीक है। अगर आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करवाओगे ना तो आगे जाके ना आपको कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। आपका Aadhar card बिल्कुल भी नहीं चलेगा, ठीक है। फ्रेंड्स, ये अपडेशन ना बिल्कुल फ्री है कि आपको ना एड्रेस प्रूफ और आइडेंटिटी प्रूफ अपलोड करनी होगी पंद्रह मार्च दो हज़ार चौबीस से पहले पहले, ठीक है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे डॉक्यूमेंट्स अपडेट करते हैं, कैसे आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ कैसे अपडेट करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए।
फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं, अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे ना तब आपके पास ना कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाती है, क्योंकि मैं बीच बीच में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताते रहता हूं। अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे ना तब आपसे वो पॉइंट मिस हो जाते हैं, ठीक है।
फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ना गूगल ओपन कर लेना है अपना, ठीक है। यहाँ पर आपको टाइप करना है Aadhar card. Aadhar card यहाँ पर आपको लिख दिया, ठीक है। जो इसकी पहली वाली वेबसाइट है ना, Aadhar card की जो ऑफिशियल वेबसाइट है U I D A I dot G O V dot in, इस वेबसाइट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे ना, इसकी एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको ना अपनी भाषा लैंग्वेज चूज़ करनी होगी, कौन सी लैंग्वेज में आप कंटिन्यू करना चाहते हैं। फ्रेंड्स, इस प्रोसेस को ना जो मैं बता रहा हूँ, चाहे आप कंप्यूटर में फॉलो कर सकते हो या आप मोबाइल में फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो ज़्यादातर लोग मोबाइल यूज़ करते हैं, तो मैं उनके लिए मोबाइल पर वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो अपनी लैंग्वेज चूज़ कर लिया, जैसे मैंने इंग्लिश चूज़ कर ली, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी क्या हो रहा है कि इनका ना कुछ वेबसाइट में ना काम चल रहा है, ठीक है। अगर आप वीडियो देखने के बाद इसको इंप्लीमेंट करोगे ना, हो सकता है कि आपको कुछ प्रॉब्लम आए। तो पच्चीस फरवरी से छब्बीस फरवरी तक इनकी वेबसाइट पर काम चल रहा है, तो मे बी वेबसाइट ही अवेलेबल ना हो, ठीक है। तो आप थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना, नीचे स्क्रॉल करने के बाद ना जो एक आधार सर्विस वाला एक ऑप्शन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो अब उसके बाद फ्रेंड्स ये वाला ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो आप, वेरीफाई आधार पे, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए ना सबसे पहले आपको ना Aadhar card की वेबसाइट पर लॉगिन करना होगा। जो एक लॉगिन बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ना लॉगिन करने के लिए अपना Aadhar card नंबर एंटर करना होगा, ठीक है। तो मैं नंबर एंटर कर लेता हूँ Aadhar card का। उसके बाद फ्रेंड्स जो एक कैप्चा लिखा हुआ है ना, यहाँ पर हमें एंटर करना होगा। अगर आपको कभी कभी कैप्चा समझ में नहीं आता ना, जो एक रिफ्रेश का एक बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके ना ये कैप्चा चेंज भी हो जाएगा, ठीक है। तो मैं कैप्चा लिख लेता हूँ, ठीक है। सेम जैसे लिखा हुआ है ना फ्रेंड्स, कैपिटल और स्मॉल दोनों में वैसे ही आपको लिखना है। उसके बाद लॉगिन विद ओटीपी बटन दिख रहा है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स जो आपका Aadhar card में रजिस्टर मोबाइल नंबर है ना, उस पर एक ओटीपी आएगा, ठीक है। अगर आपका मोबाइल नंबर अपडेट नहीं है ना, तब आपको ना Aadhar card के सेंटर पे जाके ना अपना मोबाइल नंबर अपडेट करवाना होगा, ठीक है। अभी ये वेबसाइट से हम अपना मोबाइल नंबर अपडेट नहीं करवा सकते, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स मेरा ओटीपी आ चुका है। ओटीपी मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ, ठीक है। ओटीपी डालने के बाद जो एक लॉगिन बटन दिख रहा है ना, दोबारा से इस पर हमें क्लिक कर देना है। ये देखिए फ्रेंड्स मेरा लॉगिन हो चुका है, ठीक है। तो सबसे पहले एक ऑप्शन दिख रहा है ना डॉक्यूमेंट अपडेट, इसके नीचे लिखा है click here to upload your proof of identity and proof of address, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स मतलब आपको ना आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ यहाँ पर ना अपलोड करना होगा, ठीक है। और उसके नीचे रेड कलर में लिखा हुआ है this service is free of cost till चौदह मार्च दो हज़ार चौबीस। जैसे मैंने बताया था ये सर्विस बिल्कुल फ्री है, ठीक है। और ये चौदह मार्च 2024 तक आप इसको फ्री यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बिना पैसे के आपको अपलोड कर सकते हो डॉक्यूमेंट्स। पहले क्या होता था, आपको पचास या सौ रुपये डॉक्यूमेंट अपडेट करने के लिए देने पड़ते थे, ठीक है। तो हमें पहला वाला ऑप्शन डॉक्यूमेंट अपडेट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद ना नेक्स्ट बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है।
और उसके बाद दोबारा से नेक्स्ट बटन दिख रहा है, इस पर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। और जो आपकी Aadhar card की डिटेल होगी ना, आपका नेम आ जाएगा, आपका जेंडर आ जाएगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी और आपका एड्रेस आ जाएगा, फादर का नेम और आपका एड्रेस आ जाएगा, ठीक है। और उसको थोड़ा आप नीचे करोगे ना, नीचे करने के बाद ये एक बटन दिख रहा है ना, I verify that the above details are correct. अगर ऊपर की डिटेल्स करेक्ट है ना तब इस पर क्लिक कर दें आप। और ये नीचे लिखा हुआ है if there is mismatch in any of your details, मतलब ये कह रहा है जो आपकी Aadhar card की डिटेल है और जो आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करोगे ना, आईडी प्रूफ या एड्रेस प्रूफ, अगर उनमें कुछ मिसमैच है, अगर कुछ चेंजेस वगैरह हैं, तो आपको ना सबसे पहले ना Aadhar card के सेंटर में जाना होगा, उन डिटेल को ना अपडेट करवाना होगा, ठीक है। अगर आपकी डिटेल बिल्कुल सही है ऊपर वाली, ठीक है। उसके बाद जो एक नेक्स्ट बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। फ्रेंड्स, अपने चैनल app crafting hub पर मैं हमेशा जेन्युइन वीडियोस लाता रहता हूँ, कोई भी वीडियो मेरी फेक नहीं होती है। फ्रेंड्स, अगर आप भी हमारे चैनल पर नए हैं और हमेशा कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल ये subscribe वाले बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को subscribe करिए और एक नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, यानी जब भी हम कोई नई वीडियोस डालें उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाए ताकि आप वो मिस ना कर पाएँ। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, अभी यहाँ पर आपको ना एक, एक चीज़ जानना ज़रूरी है, ठीक है। जो भी आप डॉक्यूमेंट्स अपडेट करोगे ना उसका साइज़ ना दो एम बी होना चाहिए, ठीक है। मतलब जो भी आप मतलब जो भी आप पिक अपलोड करोगे ना, चाहे आप स्कैन करके करो कंप्यूटर से या मोबाइल से फ़ोटो खींच के करो, उसका साइज़ ना दो एम बी होना चाहिए। अगर वो दो एम बी से ज़्यादा है ना तब आप वो इमेज को ना कंप्रेस भी कर सकते हो। ऑनलाइन बहुत सारी वेबसाइट है, ठीक है। जैसे पाँच एम बी की कोई इमेज होगी वो दो या एक एम बी में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। और उसके बाद ये लिखा हुआ है support file formats are J P G, P N G और पी डी एफ। आप जो फोटो वगैरह अपलोड कर सकते हो ना, जे पी जी कर सकते हो, पी एन जी कर सकते हो और पी डी एफ फाइल भी अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले ये कह रहा है कि please upload proof of identity, ठीक है। तो हमें अपना ना आईडी प्रूफ एंटर करना होगा, तो इस पर हम क्लिक करेंगे ना, ये बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। आप आईडी प्रूफ में कोई भी अपलोड कर सकते हो, ठीक है। एक ये है, एक ये वाला है, सर्टिफिकेट है, एक ड्राइविंग लाइसेंस है, ठीक है, और गवर्नमेंट आईडी कार्ड है, इंडियन पासपोर्ट है, बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं इसने, ठीक है। पैन कार्ड है, आपके पास जो है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे मेरे पास पासपोर्ट है, इंडियन पासपोर्ट, तो मैंने इंडियन पासपोर्ट पे क्लिक करा और उसके बाद एक पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ये कह रहा है कि आईडी प्रूफ को अपलोड करने के लिए ना पहला वाला ऑप्शन है the passport must have name and photograph of the resident. जो आप पासपोर्ट की पिक अपलोड करोगे ना उस फोटो पर ना आपका ना पासपोर्ट का नाम होना चाहिए और फोटोग्राफ होनी चाहिए आपकी, ठीक है, बिल्कुल क्लियर विजिबल होनी चाहिए, लाइट वगैरह नहीं पड़नी चाहिए, ठीक है। दूसरा क्या है, the passport must be valid, valid होना चाहिए, जो भी आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करोगे ना एक्सपायर नहीं होना चाहिए, ठीक है। और जो ये कह रहा है the scan image of document legible, ठीक है। उसके बाद ओके बटन पर क्लिक कर दे। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने पासपोर्ट की पिक कैसे बना रखी है, ठीक है। तो ये मेरा पासपोर्ट है, ठीक है। फ्रंट वाली पिक्चर आ गई है मेरी इसमें और एक बैक वाली पिक्चर आ गई है, ठीक है। फ्रंट वाली पिक्चर में क्या होता है, मेरा फोटो आ गया, मेरा नाम आ गया, मेरी डेट ऑफ बर्थ आ गई, ठीक है। और बैक वाली पिक्चर में क्या होता है, आपका फादर का नाम, मदर का नेम, आपका एड्रेस वगैरह होता है, ठीक है। तो ये एक मैंने पिक्चर कंप्लीट बना ली है, ठीक है। इसी को मैं अपलोड करूँगा, ठीक है। तो आप चाहे इसको कंप्यूटर में एडिट करके इस पिक्चर को अपलोड कर सकते हैं, ठीक है, या मोबाइल पे भी एडिट करके आप दोनों फोटो को ना एक, एक फोटो बना ले, आप दोनों फोटो का एक फोटो बना ले, ठीक है। तो मैं उसके बाद view detail and upload document button दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है और उसके बाद कंटिन्यू टू अपलोड बटन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो मीडिया पिकर होगा ना, फाइल मैनेजर कोई भी ऑप्शन आ रहा होगा उस पर क्लिक करके ना, जैसे मैं मीडिया पिकर ऑप्शन आ रहा है इस पर हमें क्लिक करके ना, जहाँ भी मेरा पासपोर्ट पड़ा हुआ है ना वहाँ पर हमें चला जाना है, ठीक है। तो रिसेंट पे गया मैं, ठीक है, ये वाला मेरा पासपोर्ट है, इस पर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल करने के बाद फ्रेंड्स ये कह रहा है कि please upload proof of address, तो इस पर क्लिक करके आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह सेलेक्ट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। राशन कार्ड कर सकते हो, स्कूल सर्टिफिकेट्स कर सकते हो, वोटर आईडी कर सकते हो, ठीक है, वाटर बिल का, पानी का बिल कर सकते हो, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग कोई भी सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो मैंने सिंपली इंडियन पासपोर्ट सेलेक्ट करा, उसके बाद दोबारा से व्यू डिटेल वाले बटन पर क्लिक करा, उसके बाद कंटिन्यू टू अपलोड करा, ठीक है, और ये मैंने अपने पासपोर्ट को सेलेक्ट कर लिया यहाँ पर, और ये मेरा एड्रेस प्रूफ भी अपलोड हो चुका है पासपोर्ट का, ठीक है। दोनों डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद एक ऑप्शन दिख रहा है ना, I hereby give my consent, इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट बटन दिख रहा है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। और ये कह रहा है कि please confirm your demographic details in the documents exactly matches with your demographic details in the Aadhaar, मतलब जो आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर रहे हो ना ये बिल्कुल मैच होना चाहिए जो आपका Aadhar card है, ठीक है। उसके बाद ओके बटन पर क्लिक कर दें। और ये कह रहा है friends this service is free of cost till चौदह मार्च 2024, जैसे मैंने बताया था ये सर्विस फ्री है, ठीक है, और चौदह मार्च 2024 तक, ठीक है। ये डेट ना आगे बढ़ भी सकती है लेकिन कंफर्म नहीं है बढ़ेगी, तो उससे चौदह मार्च से पहले पहले आप अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करवा लो, ठीक है। उसके बाद एक सबमिट बटन दिख रहा है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स सक्सेस हो चुका है, ठीक है, और ये ट्रांजेक्शन स्टेटस दिखा रहा है हमारा सक्सेस, और एक मैसेज भी आ चुका है मेरा Aadhar card की तरफ से, payment of has been successfully received, मतलब कोई भी फीस हमारी नहीं कटी है, ठीक है। और इसको आपको डाउनलोड भी करना है ना, अगर इस रिसिप्ट को, एक्नॉलेजमेंट को, इस पर हमें क्लिक करना है डाउनलोड वाले बटन पर, ठीक है, और पीडीएफ व्यूअर में ओपन कर लेना है, ठीक है। और ये आपकी एक रिसिप्ट डाउनलोड हो जाएगी, आपका Aadhar card नंबर आ जाएगा, S R N service request number आ जाएगा, ठीक है, इनवॉइस नंबर आ जाएगा आपका, अमाउंट पेड आ जाएगी जीरो रुपये, ठीक है, और डेट ऑफ पेमेंट आ जाएगी आपकी, ठीक है। मतलब अभी तो कोई भी पेमेंट नहीं गई हमारी, ठीक है। बैक आ जाइए, ठीक है। तो इसको एप्लीकेशन को ट्रैक करने के लिए ना दोबारा से आप गो टू डैशबोर्ड बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आप नीचे आओगे ना, नीचे आने के बाद जो आप जो भी आपने रिक्वेस्ट सबमिट करी है ना, तो वो रिक्वेस्ट के अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड जैसे आप वेरिफिकेशन बैज इस एरो बटन पर क्लिक करोगे ना, आपका जो भी ट्रैक वगैरह होगा ना, स्टेटस यहाँ पर दिखा देगा। तो अभी तो फ्रेंड्स इस वेबसाइट में ना कुछ इशू चल रहा है, तो इशू खत्म होने के बाद ना आपको यहाँ पर दिख जाएगा या वो पेंडिंग है या वो कंप्लीट हो चुका है, एरो दिखा देगा, राइट टिक दिखा देगा आपको, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करना, ताकि उनको भी ये Aadhar card का एक अपडेट पता चल सके और वो पंद्रह मार्च 2024 से पहले पहले अपना आधार के डॉक्यूमेंट्स फ्री में अपलोड करवा सके, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.